राजकी बालिका इंटर कॉलेज उन्नाव आप सभी का स्वागत करती हूँ कक्षा बारा की भौतिक विज्ञान की कक्षा में आज हम सभी भौतिक विज्ञान विशाय के भाग एक के अध्याय पांच चुम्बकत्तो एवं द्रवे के भाग एक का अध्यन करेंगे बचों आपने इससे पूर्व वैदु छेतर का अध्यन कर लिया है जिसका अध्यन आपने भाग एक के अन्य चार अध्यायों में किया है अब आप देख रहे हैं यह चितर एक महान विज्ञानिक का है जिनका नाम है माइकल फेराडे माइकल फेराडे ने भातिक विज्ञान में बहुत ही सराहनी योगदान दिया और आज जिस हम अध्याय का अध्यन करने जा रहे हैं उसमें इनका योगदान सर्वोत्तम है फेराडे ने एक अध्यन किया जिसमें उन्होंने देखा कि वा है चुमकी छितर में यदि हम पदार्थों को रखें अर्थात हमारे चारो और की सभी वस्तुएं जिनें हम पदार्थ कह सकते हैं जैसे मेज, टेबल, कॉपी, पैन, वस्तुएं कुछ भी ये सारे पदार्थ कहलाते हैं जिनमें हम तत्वों को, योगिकों को, मिश्रणों को, आयसकों को सभी को संबलित करते हैं फैराडे ने एक अध्यन किया, जिसमें उन्होंने 1846 ने देखा कि यदि बिन बिन पदार्थों को चुम्ब की ये छेत्र में रखा जाए चुम्ब की ये छेत्र बचों, आपको मैं लक्ट कर दूँ कि जिस प्रकार एक इस्एर आवेश वैदुच रूत पन करता है, उसी प्रकार एक गतिमान आवेश चुम्ब की ये छेत्र उतपन करता है चुमकी ये छेत्र यदि वाह है और उसमें कोई दूसरा पदार्थ रखा जाता है तो वो भिन भिन प्रकार के लक्षोनों का प्रदर्शन करता है इस आधार पर हम देखेंगे कि सन 1846 में फैराडे ने अनेक पदार्थों को भिन भिन पदार्थों को उन्होंने लिया और चेत्र में रखे जाने पर कोई भी पदार्थों हो वह कुछ लक्षोन प्रदर्शित करता है अर्धार वह स्वयमें चुमकी ये छेत्र उत्पन करता है जिसके आंतरिक चुमकी ये छेत्र कहते हैं उसकी प्रबलता एवन उसकी प्रबलता भिन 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 हो सकती है चुमकी करण किया गया तो आईए बच्चों हम देखे हैं कि ये वर्य करण माइकल तराडे ने किसाधार पर किया और किस प्रकार चुमकी छेतर में वहे चुमकी छेतर में रखी जाने पर अलग-अलग पदार्थों ने अलग-अलग अधिलक्षन प्रदैशित किये बचों यह एक वहे चुमकी छेतर है जिसे मैंने चुमकी छेतर दर्शित किया है आप इस बात पर ध्यान दे कि चुमकी छेतर एक सदिश रासी है अरखात उसकी दिशा होती है मान लेते हैं कि हमने कोई भी पदार्थ जिसका एक चतुर भुजाकार है उसे हमने किसी वहे चुमकी छेतर में रखा है मान लेते हैं यह चुमकी छेतर भी है जिसमें हमने एक पदार्थ को रखा है इस पदार्ट का अभी बचो हमने कोई भी नाम आपको नहीं बदाया है यह कोई भी पदार्ट हो सकता है उदारण के लिए यह सोडियम हो सकता है यह तामभा हो सकता है अनिथा यह लोहा भी हो सकता है यह तीनों पदार्ट किस प्रकार यह यह तीनों तत्व क्योंकि उदारण के लिए हमने जितने भी लिये ये सभी तत्तों हैं ये भिन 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 गोर्ण प्रदर्शित करेंगे माल लेते हैं कि ये कोई भिन पदार्त है इसके अंदर वैदु छेत्र पन होगा जिसे हम B डैस लिख लेते हैं तो B डैस जो चुम की ये छेत्र है और B जो चुम की ये छेत्र है उनमें आपको दो चीदों के गढ़ना करनी है नमबर एक दिशा और नमबर दो प्रबलता आप देखेंगे यदि दोनों की दिशा अर्थाद वाह चुमकिये छेतर एवं आंतरिक चुमकिये छेतर की दिशा समान रहती है किन्तु जो आंतरिक चुमकिये छेतर उत्पन हो रहा है उसकी प्रबलता छीन है पुना जो चुमकिये छेतर उत्पन हो रहा है वह चुमकिये छेतर की दिशा में उत्पन हो रहा है अर्थाद समान दिशा में उत्पन हो रहा है किन्तु कैसा है प्रबलता यह दोनो भी वर्ग हैं. तरठार कुछ पदार परग में रखे जाएंगे और कुछ दुतिय वर्ग में रखे जाएंगे. तीसरा वर्ग और होगा जिसमे आंतरिक सुलूं कि छेतर जो पदार को उपन हुआ है और वार सुलूं कि पुची जिसा ने रखे जात गाएंगे. यह छीत्र हामेशा कैसा उत्पन होता है छी आम ने देखा कि फैराडे ने जो अध्यन किया उसके आधार पर तीन प्रकार के सभी पदार्थों को तीन वर्गी करणों में से किसी एक वर्गी करण में हामेशा रखा जा सकता है और प्रतेक पदार्थ किसी ना किसी वर्ग में आवश्य आता है, इस आधार पर माइकल खराडे ने तीन सूचियां बनाए, उन्होंने तीन वर्ग बनाए जिसमें भिल्य भिल्य पदार्थों को रखा, पदार्थों में बचों तत्तों भी हो सकते हैं, योगिक भी हो सकते हैं, आयस्क भी हो सकते हैं, बिश्ण भी हो सकते ह उन्होंने पदार्थ को किन सूचियों में विभक्त किया। आप देख रहे हैं, तीन सूची आपको प्रदरशत की गई हैं, पहली सूची में लिखा हुआ है प्रति-चुम्ब की पदार्थ। बचों ये वे पदार्थ हैं जिनमें चुम्ब कत्व उत्पन्न तो होता है किन्तु वह वाहे चुम्ब की छित्र के विप्रीव दिसा में एवं बहुत ही छिन उत्पन्न होता है देखते हैं इसमें कौन-कौन से उदारण हैं कौन-कौन से पदार्थ हैं तो देखें कुछ त जल है, नाइट्रोजन गैस है, हाइडोजन गैस है, तो आप देख रहे हैं कि प्ति चुम्म किये जो पदार्थ का गुण है, वह तत्वों द्वारा भी प्रदशित किया जाता है, योगिकों द्वारा भी प्रदशित किया जाता है, मिश्रणों द्वारा भी प्रदशित किय होगा वह वाह चुम्ब की च्छेतर के ही दिशा में उत्पन्न होगा किन्तों उसकी प्रिबलता बहुत कम होगी अठातवे च्छीन होगा इसमें देखते हैं क्या उधारण है एल्यूमिनियम सोडियम प्लेटिनम मैगनीज कॉपर क्लोराइड एवं तरल ऑक्सीजन या ऑक्सीजन इसी प्रकार एक तीसरा वर्ग है जिसमें चुम्ब की गुरों के आधार पर हम पदार्थों को रख सकते हैं और यह व हैं वह मैग टाइट आयसक्त की घवनें चुंब की चित्र में राखा तो उन्होंने पाया कि इसमें चुंब कतों का गुर्व उत्पन होता है और वा चुंब की च्छित्र की ही दिशा में होता है एवं अत्यcrowd प्रबल होता है आये बचों हम देखते हैं कि क्या परिभासा ह भिन भिन रूप से प्रति चुम्बकिये पदार्थ, अनुचुम्बकिये पदार्थ एवं लौचुम्बकिये पदार्थों की। प्रति चुम्बकिये पदार्थों को आंगल भाषा में आप दाया मैगनेटिक मैटीरियल भी कहते हैं। कुछ पदार्थ चुम्बकिये छेतर में रखे जाने पर छेतर के विपरीद दिसा में छीन रूप से चुम्बकित हो जाते हैं। आए देखते हैं क्या क्या है। हीरा जो की कारवन का पर रूप है, सामाने जल, NACL यानि की सामाने नमक जिसका हम भूजल में प्रियोग करते हैं, सोना जिसका हम प्रियोग करते हैं, चान्दी और पारा। आप देख रहे हैं कि डाय मैगनेक्टिक सबस्टेंस या प्रती नहीं होने वाला चुमकत वाहे चुमकी च्हेतर के विपरीत होता है, एवां अत्यानत छीन होता है। इसी प्रकार हम देखेंगे कि अनचुमकी पदार्थों में क्या विसेस्था होती हैं। अनुचुम्ब की कुछ पदार्थ जो अनुचुम्ब की कहलाते हैं चुम्ब की छेत्रों में रखे जाने पर छेत्र की दिशा में मामूली से अर्था छीन रूप से चुम्ब की हो जाते हैं इनके इस गोड़ों को अनचुम्ब किये पदार्थों का गोड़िया अनचुम्ब कर तो कहते हैं सूची बाग के पदार्थ अनचुम्ब किये पदार्थ है बचों जो चित्र आप देख रहे हैं जिसमें आपने कॉपर क्लोराइड, प्लेटीनम, ऑक्सीजन एवं अलुमिनियम फॉयल को आप देख रहे हैं ये आपके जीवन में प्रयोग में आने वाले या प्रयोग शाला में मिलने वाले कुछ ऐसे पदार्थ हैं जो की अनचुम्ब किये पदार्थों के लक्षण प्रदर्शित करते हैं इसी प्रकार तीसरा जो हमारा वर्ग है वै है लोह चुम्ब कित्व पदार्थों का वर्ग बचो ध्यान दीजिए लोह चुम्ब किये पदार्थ एवं अनुचुम्ब किये पदार्थ गुण में समान होते हैं अर्थात उन्हों उत्पन होने वाला चुम्बकत तो सदयव वाल चुम्बकत छेत्र की दिशा में ही होता है किन्त उसकी प्रवलता बहुत ही अधिक होती है। आप देख रहे हैं कि आईरन जो की लोहा कहलाता है आपने सामाने रूप से देखा है कि लोहे में बहुत ही सीग्र चुम्बक के पास रखे जाने पर चुम्बक के गुण धारण कर लेने की छमता होती है। आप घर में यह कारे कर सकते हैं कि आप किसी भी दंड चुम्बक को ले या किसी भी चुम्बक को ले और उसके पास यदि आप लोहे के किसी भी ब्लेड को रख दे तो काफी लंबे समय तक रखने पर उसमें चुम्बकतों का गुण स्वयम उत्पन हो जाता है। यह इस बात को सिद्ध करता है कि लौग चुम्ब की पदार्थों में वह चुम्ब की छितर में रखे जाने पर उसी दिसा में बहुत ही प्रबल चुम्ब कत्व का गुण आ जाता है अर्धात आंतरिक चुम्ब कत्व उपन होता है जो बहुत ही प्रबल होता है अब बचों हम देखते हैं कि हमने यह अध्यन कर लिया कि पदार्थों को जब हम वाय चुम की चितर में रखते हैं तो वे प्रदर्शित करते हैं भिन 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 किन्तु क्या कारण है जिसके कारण में ऐसा गुर प्रदर्शित करते हैं चितर में बचो आप देख रहे हैं कि एक नाभिक को प्रदर्शित किया गया है, नाभिक के चारों और एक कप्छा को प्रदर्शित किया गया है, जिसमें एक इलेक्टरॉन गूम रहा है. बचो आप सभी को जानकारी है रसायन विज्ञान के आधार भूत तत्यों में आपको यह ज्ञान दिया जाता है कि इलेक्ट्रॉन्स हमेशा नाभिक के चारोर कप्छाओं में चक्र लगाते हैं साथ ही साथ वे अपनी धूरी पर चक्रण भी करते हैं बचो यह चक्रण दो प्रकार का होता है इलेक्ट्रॉन्स या तो बामावर्थ चक्रण करते हैं अनिथा दक्षनावर्थ चक्रण करते हैं एक तथी यह भी है कि जिस प्रकार एक इस्थिर रखा हुआ आवेश वैदू छेतर उत्पन करता है उसी प्रकार लूप में घूमता हुआ एक आवेश वैदु छित्र उत्पन करता है आपको मैं इसे पुर्व की अध्यन चालाओं में ले जाना चाहती हूं जहां आपने वैद्वित बीधु का अध्यन किया था वैद्वित बीधु में बचों आपने देखा था कि एक छोटी दूरी पर यदि हम एक रिनात्म चार्ज या आवेश को रख दे जिनका परिमान समान हो किन्तु उनकी प्रकति विप्रीत हो तो हम इसे कहते हैं वैद्वित बीधु इसे प्रकार यदि हम चुम्ब कत्व का अध्यन करना चाहें तो हम देखेंगे कि जब एक इलेक्ट्रॉन किसी लूप में चक्रण करता है या घुमता है तो इसी प्रकार का एक सिस्टम उत्पन होता है जिसे हम बोलते हैं चुम्ब किये द्वीधु क्या बोलते हैं चुम्ब किये द्वीधु जिस प्रकार हम वैद्वु छेतर में एक राशी का अध्यन करते थे जिसे हम बोलते थे वैद्वि द्वीधु आघु उसी प्रकार एक राशी है जिसे हम बोलते हैं चुम्ब की आगून चुम्ब की आगून प्रदर्शित करता है कि यह जो छोटा सा चुम्ब की द्विध्रू बना हुआ है उसकी प्रबलता कितनी है तो आप देखते हैं कि प्रत्य पदार को परमाणूं से मिलकर बना होता है सारे परमाणू मिलकर ही अडू बनाते हैं अडू मिलकर ही योगिक बनाते हैं योगिकों के मिश्रण से ही आपको मिश्रण मिलते हैं मिश्रण या आयस्क मिलते हैं अर्था सभी के मूल में क्या है प अपनी ही धूरी पर वचो ध्यान दें यह चक्रन दो प्रकार का होता है दो प्रकार का चक्रन होता है एक है बामा वर्थ चक्रन और दूसरा है दच्छना वर्थ चक्रन आप देखते हैं कि रसायन विज्ञान में जब आप खुंड के नियम का अध्यान करते हैं तो आप देखते हैं कि कक्षकों में जब हम इलेक्ट्रॉंस को भरते हैं तो हम देखते हैं कि पहले अपसाइड यानि कि इसे ही हम बोलते हैं just spin up and spin down अर्थार बामा वर्ठ एवं दछनवर्थ दो प्रकार का चक्रन प्रदर्शित करते हैं इस जो हैं इस स्पिन उत्पन होता है चुंद की ये nossos हो जब हम लेते हैं किसी ऐसे पदार्थ का, जो किसी भी चुमकीय छेतर में नहीं रखा गया है, तब तीन प्रकार के स्कितियां बनती हैं. पहली तो वे पदार्थ होते हैं जिन पदार्थों में सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स युगमित होते हैं अर्थात उनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं पाय जाते हैं दूसरे वेपदार्त होते हैं जिनमें कुछ संख्या में अयुगमित इलेक्ट्रॉन पाये जाते हैं और तीसरे वेपदार्त होते हैं जिनमें अयुगमित इलेक्ट्रॉनों की संख्या नहीं होती किन्तो विशेश परिस्थितियों में अयुगमित इलेक्ट्रॉन उत्पन होते हैं। अब बचो देखिए कि इस प्रकार ये छोटा सा इलेक्ट्रॉन जब चक्रन करता है तो एक चुम्ब की आगूर उत्पन करता है। यदि दो इलेक्ट्रॉन एक साथ हैं तो उनके की आगूर निरस्थ नहीं हो सकता। यदि चुम्ब की आगूर निरस्थ नहीं हो पा रहा है अर्थात पदार्थ के पास अपना एक चुम्ब की आगूर होता है। इसी प्रकार तीसरे प्रकार के वे पदार्थ हैं जब वे विशेश परिस्थिति में रखे जाते हैं तो उ प्रति चुम्बकत्व गुर्द्वारा निरस्त कर दिया जाता है। प्रति चुम्बकत्व गुर्द्वारा निरस्त कर दिया जाता है। अब आप देखते हैं कि आप इनका अधिक गहन अध्यन करने के लिए कुछ राशियों का भी अध्यन करेंगे। जिसमें से कुछ राशियां हैं जिन्हें हमने सुची बद्द कर लिया है। पहली राशी है चुम्बकी प्रेरण जिसे हम आंगल भासा में मैगनेटिक इंडक्शन भी कहते हैं। यह भी एक सदिस राशी है। जिसमें सदिस होता है जब की चुम्बकी तीवरता को हम हम एक सदिस से प्रदशित करते हैं। चौथी राशी है बचो चुम्बक शीलता यह एक अधिस राशी है। इसे हम आंगल भासा में मैगनेटिक पर्मियबिलिटी कहते हैं। फिर आते हैं सापेचिक चुम्बक शीलता पर जिसे हम आंगल भासा में रिलेटिव मैगनेटिक पर्मियबिलिटी कहते हैं। चुम्बक शीलता पर जिसे हम मैगनेटिक ससेप्टिबिलिटी भी कहते हैं। बचो हम इन राशियों का क्रम वारा ध्यन करेंगे। तो आईए सबसे पहले हम समझते हैं कि क्या है चुम्बक यह प्रिगण। चित्र में आपको पुना एक वाह चुम्बक शेत्र में रखा गया एक चौको शुकड़ा दिखाई दे रहा है। बचो यह वाह पदार्थ है। अभी हम इसकी गर्णा नहीं करेंगे कि यह पदार्थ किस प्रकार का है, किस वर्ग में रखा जा रहा है। अरफात यह लौछुन्ब की है यहाँ प्रतिशुन्ब की है आप देख रहे हैं कि जो समानां पर रेखाएं हैं जिनमें किरण आरेक भाएं से दाएं और बना है वह वह चुन की च्थर को प्रदरशित कर रहा है जबकि चौकोर टुकडे के भीतर का जो छेतर है वर आंतरिक यानि कि उत्पन हुए छेतर को प्रदर्शित कर रहा है आप देखेंगे कि पहले चितर में जो चितर बाई और बना हुआ है आप देख रहे हैं कि कुछ बिन दुवार पंक्तियां दिखाई गई है ये पंक्तियां उन चुमकी बल रेखाओं को प्रदर्शित कर रही है जो आंतरिक चुमकी चितर के कारण उत्पन हुई है जबकि सीधी रेखाओं से केरण दौरा वाय चुमकी चितर को दिखाया गया है बच्कों आप देख रहे हैं कि प्रथम चितर में आप देखते हैं कि चुकों चुकडे के भीतर चुमकी चितर की दिखा एवं बाहर चुमकी चितर की दिखा भिन भिन है किन्तु दूसरे चितर में आप देखते हैं कि चुमकी चितर में बाहर दिखा एवं भितर दिखा सम आगको भी देखें कि प्रथम प्रकार के पदार्थ में भीतर की और दो या तीन ही चुम की बल रेखाएं दिखाई गई हैं जबकि दुतिये चित्र में आंतरिक चौकोर पदार्थ के तुकड़े के भीतर कई सारी रेखाएं चुम की बल रेखाएं दिखाई गई हैं बचों चुमकी बल रेखाओं की संख्या यह दिखाती है कि उत्पन चुमकी ये छेतर कितना प्रबल है यदि एकांक छेतर फल में बुजरने वाली चुमकी बल रेखाएं अधिक हैं तो वह चुमकी ये छेतर प्रबल माना जाता है एवं एकांग छेत्र फल से गुजरने वाली चुम्मकिय बल लेखाएं यदि उनकी संख्या गम है तो चेत्र को छीड माना जाता है आपको यह सबस्ट हो रहा है कि चित्र ए में उत्पन वैदु चित्र मूल वैदु चित्र अर्थाद वा है वैदु चित्र का विप्रीत है अर्थाद यह प्रति चुम्म की पदार्द है जबकि दूसरे चित्र में पन होने वाला आंतरिक चुम्म की चित्र प्रबल है क्योंकि संख्या जो है आपकी चुम्म की बल लिखाओं कि वह अधिक है अर्थाद प्रबल है एवं दिसा समान है इसका यह अर्थ हुआ कि वह लोग चुम की पदार्थ है अर्थार्थ हम कह सकते हैं कि जो दूसरा टुपड़ा रखा हुआ है जिसमें प्रभल वैदुचित रुपन हो रहा है वह लोग चुम की पदार्थ है जबकि पहले चित में प्रदर्शित किया गया जो पदार्थ है वह पदार्थ किती चुमुकिये पदार्थ है बचों आप किसी भी उधारण को ले सकते हैं सूची एक में दिया गया कोई भी उधारण जिसमें आपने पढ़ा था बहुत थारी उधारण जैसे जल है या कार्बन है उसका कोई भी टुपड़ा आप यहां रखेंगे तो यही प्रदर्शित करेगा जबकि दूसरे चितर में प्रदर्शित बुने वाला पडार्थ लॉग चुम्बकिये पडार्थ है अब हम देखते हैं कि यहां पर हमने एक S और N करके ब्रिशा दर्दर्शित की है बचो देखें जो बाया हिसा है जहां हमने S सिंबल बनाया है इसे हम नाम देते हैं दच्छणी दुरू का और जहां हमने लिखा है N सिंबल उसे हम नाम देते हैं उत्तरी दुरू का बचो जब कभी भी कोई भी पडार्ट कर दोड़ा चुम्मकी गुल पडशित करता है तो उसका एक सिरा स्वाभाविक रूप से उत्री दुरू एवं दूसरा सिरा स्वाभाविक रूप से दच्छिदू का पडशन करता है। चुम्मकी छेतर में रखा जाता है तो वह पडार्ट चुम्मकी हो जाता है। पडार्ट में इस प्रकार उपकंद चुम्मकत्व को प्रेरी तुमकत्व कहते हैं तथा इस घट्ना को चुम्मकी प्रेरण कहते हैं इसे वी सदिस से प्रदशित करते हैं। बचो वी सदिस ये प्रदशित करता है कि चुम्मकी प्रेरण एक सजिस रासी है अठाथ इसमें दिशा होती है अब आईए हम इसका परिमान कैसे ग्याद करते हैं परिमान हम ग्याद कर सकेंगे एरिया एक मात्रुप एक एकांक छेत्रपन से वोकर गुजरने वाली चुम्मकी बल रेखाओं के भी हम गर्णा कर सकें तो जो पारिभाशिक मुट से हम कह सकते हैं किसी चुम्मकी प्रेरण रेखाओं की उस संख्या को जो रेखाओं के लंबवत एकांक छेत्रपन से गुजरती है उसे हम कहते हैं चुम्मकी प्रेरण या मैगनेटिक इंडक्शन बचों हम इसके आगे भ कितने प्रकार के पदार्थ होते हैं अन्थात पदार्थों का वर्गी करण हम कितने संख्या में कर सकते हैं जबकि हम बाद चुम्मकी पदार्थों का प्रति चुम्मकी पदार्थों का एवं लौग चुम्मकी पदार्थों का हमने जाना कि छोटा सा इलेक्ट्रॉन जो य खेत्र एवं उसकी दिशा ही एन्यदारित करती है कि पदार्थ अन्य चुम्मकियर होगा अनथा लोग चुमकियर होगा। बचो इस आधार पर आपके लिए यह भी सूचे है कि केवल चुमकी प्रेरण के आधार पर ही हम चुमककतों के गुर्ण का पूर अध्यन नहीं कर सकते हैं। इसके लिए हमें जाना होगा चुमकन तिग्रता, चुमकी तिग्रता, चुमक सीलता, सापेचिक चुमक सीलता, एवन चुमकी शुग्राहिता अर्फा चुमकी प्रवक्तितर। बचो, सभी पदार्थ आपको मूल भूप में यासी मरण रखना चाहिए कि सभी पदार्थ वे तत्व हों, वे योगिक हों, वे पत्व हों, वे किसी भी वर्ग में रखे जाते हों रासायनिक प्रवक्त से, वे अवश्य प्रदर्शित करते हैं चुमकी बूर यदि वे वह चुमकी झ cœur में रखते हैं अर्थाद सभी के सभी जो पृधक हों, वे चुमक पक्रक के गोन का पदार्शन करते हैं, वे या तो प्रतिचुमकी होते हैं, औचुमकी या लोचुमकी होते हैं तो आपके लिए एक छोटा सा ग्रायकारे हैं, जो बड़ा ही रुचिकर है, आप घर में मिलने वाली अपनी छोटी-छोटी वस्तुओं के साथ यह कर सकते हैं, आप किसी भी एक छोटे दंचुमक को ले, जो आपको किसी भी स्पीकर में मिल सकता है, उसके पास आप ले जाए भिन-भिन वस्तुओं जैसे लकडी का टुपडा, जैसे लोहे का ब्लेड, जैसे कागज और फिर उसे काफी समय के लिए उसके साथ रहने दे, अर्थात उसके साथ सनलगने रहने दे, फिर आप इस बात का अध्यन करें कि क्या ब्लेड में जिस प्रकार दूसरी वस्तुओ आप करेंगे इसे कि आप किसी भी प्रबल चुम्बक को लें, अर्थात प्रबल चुम्बक लेने पर जो प्रभाव होगा, यहीं पर समाप्त होता है, आपका यह अध्यन शालक का सजपरण, नमस्कार.